8000 ki spelling क्या होती है और आठ हज़ार रुपये Cheque पर लिखने का सही तरीका क्या है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। जब हम कोई भी Cheque लिखते हैं तो सबसे ऊपर उस व्यक्ति का नाम लिखा हुआ रहता है, जहाँ पर जैसे हमने एबीसी नेम लिखकर आपको दिखा है तो यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम लिख देंगे आप जिसको Cheque दे रहे हैं। उसके नीचे अगर आप आठ हज़ार रुपये का Cheque दे रहे हैं तो आप Eight thousand Rupees only लिख देंगे। E I G H T eight T H O U S E N D thousand R U P W S rupees O N L Y only. और नीचे हिंदी में आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद आप जो बॉक्स बना हुआ दिखाई दे रहा है आपको राइट हैंड साइड में, वहाँ पर 8000 अंकों में लिख देंगे इस तरीके से जैसे हमने आपको लिखकर दिखाया है। और Cheque भरते समय एक बात का और ध्यान रखिएगा कि आप Cheque account payee देना चाहते हैं या बियरर Cheque देना चाहते हैं। account payee का मतलब होता है कि आप इस तरीके से ऊपर दो लाइनें खींच देंगे तो वो अकाउंट में ही Cheque जाएगा, या account payee only लिख देंगे तो अकाउंट में ही उसके पैसे जाएंगे जिसके नाम से आपने Cheque दिया है। और बियरर Cheque में आपको नाम लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, उसमें अगर आप ये दो लाइनें नहीं लगाएंगे तो कोई भी व्यक्ति जिसके पास वो Cheque है वो उस पैसे को कैश में बैंक से ले सकता है। तो account payee अगर आप चेक करना चाहते हैं तो ऊपर आप account payee इस तरीके से लिख सकते हैं जैसे इस पर हमने लिख कर दिखाया है। ऐसे ही और वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। आपके लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं।